नमस्कार, हेलो डॉक्टर में आप सभी का स्वागत है। हेलो डॉक्टर में हम आपको समय समय पर स्वास्थ्य संबंधी कई जानकारियां देते हैं, कई ऐसे विषयों के बारे में आपसे डिस्कस करते हैं, आपको बताते हैं कि किस तरह से आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान रख सकते हैं और किस तरह से आप अपने आप को और अपने आसपास वालों को, अपने परिवार को स्वस्थ रख सकते हैं। आज हम जिस विषय पर बात करने जा रहे हैं वो बहुत ही ज़्यादा आम है, वो है sar dard. लेकिन आपको बता दें, ये sar dard जैसा छोटा सा शब्द कब एक विराट रूप ले लेता है और किस तरह से बहुत बड़ा sar dard बन जाता है, आज हम इस विषय पर चर्चा करेंगे। और इस पर जानकारी देने के लिए हमारे साथ हेलो डॉक्टर में मौजूद है Dr. Amit Kumar Agarwal. आप एक वरिष्ठ न्यूरोलॉजिस्ट हैं, आपको तकरीबन दो दशकों का अनुभव है और मरीजों की सेवा करते हैं, उनका उपचार करते हैं, उन्हें जानकारी देते हैं और पूरी कोशिश करते हैं कि वो जल्द से जल्द स्वस्थ हो सके। डॉक्टर अमित, आपका हेलो डॉक्टर में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
ये यदि आप भी डॉक्टर साहब से बात करना चाहते हैं, जानना चाहते हैं कि आपको कोई भी sar dard क्यों है और क्या इसका कारण है और क्या इसका रूप हो सकता है, तो आप हमसे बात कर सकते हैं। हमारे फ़ोन नंबर है two seven zero four zero nine eight और two seven zero four triple nine. Jaipur से बाहर वाले दर्शक इस नंबर से पहले शून्य एक चार एक लगाना ना भूलें। तो डॉक्टर अमित, जैसा कि मैंने कहा, आज हम sar dard के बारे में जानकारी आपसे लेने वाले हैं। आपको बहुत लंबा अनुभव है sar dard को लेकर के, तो सबसे पहले sar dard जो बहुत ही आम बात है, इतना सीरियस कब बन जाता है, क्या कारण है sar dard के?
जी, सर का दर्द एक कॉमन समस्या है। ऐसा कोई भी नहीं होगा जिसको ज़िंदगी में कभी भी सिर में दर्द नहीं हुआ है। यूजुअली आम भाषा में सिर का दर्द एक बीमारी है जिसको हम migraine बोलते हैं। migraine यूजुअली 20 से 40 साल की महिलाओं में ज़्यादा मिलती है, लेकिन ये बच्चों में भी हो सकती है, पुरुषों में थोड़ी कम मिलती है। migraine यूजुअली दो प्रकार का हमें देखने को मिलता है, क्लासिकल migraine और कॉमन migraine. तो यूजुअली कॉमन migraine में ऑरा नहीं होता। ऑरा क्या होता है? ऑरा मतलब होता है जिसमें कि सिर में दर्द से पहले मरीज को कुछ एहसास हो जाता है कि अब उसको सिर में दर्द होने वाला है। उसके बाद मरीज को सिर में दर्द आता है और उसके सिर के दर्द के कैरेक्टरिस्टिक्स से हम पता कर लेते हैं कि जो मरीज है ये migraine का है या और किसी प्रकार का है। तो इसमें मरीज को थ्रॉबिंग, चटके चलना, दिमाग के एक तरफ या तो दाईं तरफ या बाईं तरफ, कभी-कभी पूरे सिर में दर्द हो जाता है। उस अवस्था में मरीज विचलित हो जाता है, रेस्टलेस हो जाता है और मरीज को उस वक्त बात करना बिल्कुल ही पसंद नहीं होता और मरीज अकेले शांत कमरे में रहना पसंद करता है। जो कॉमन migraine यूजुअली जो होता है ये ज़्यादा मिलता है। जो क्लासिकल migraine होता है उसमें मरीज को सिर में दर्द होने से पहले कुछ चमकीली चमकीली चीज़ें, जी में मालिश होना, या जिसको हम वॉमिटिंग कहना या नोजिया होता है, वो सिम्टम आ जाते हैं।
जी। जी डॉक्टर साहब, ये आपने migraine के बारे में जानकारी दी, लेकिन कभी-कभार ऐसा भी होता है कि नॉर्मल sar dard है वो stress से हो जाता है, आंखें कमज़ोर होने से हो जाता है, या BP से भी इसको अक्सर जोड़कर देखा जाता है। तो कैसे पता चले कि जो sar dard है, यानी कि हमें डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत कब पड़ती है sar dard में?
यूजुअली जो migraine होता है, जिसको हम कॉमनली बोलते हैं कि प्राइमरी हेडेक है, इसके यूजुअली ट्रिगर पॉइंट्स होते हैं, ट्रिगर्स होते हैं, ट्रिगर फैक्टर्स, जैसे जो हमें कॉमनली मिलता है खान पीन से। यूजुअली जो फास्ट फूड ज़्यादा खाते हैं, आज के सिनेरियो में बात करें तो बच्चे हैं, लेडीज़ है, ज़्यादातर घर का खाना कम, बाहर का खाना ज़्यादा खा, खाना पसंद करते हैं, बर्गर पिज़्ज़ा खाते हैं, उनमें ज़्यादा एक ट्रिगर पॉइंट की तरह migraine होने की संभावना होती है। दूसरा आपकी जीवन शैली, जो यूजुअली आजकल कंप्यूटर युग है, जिसमें हम रात को ग्यारह ग्यारह बारह बारह बजे तक रात में कंप्यूटर मोबाइल के स्क्रीन पे बैठे रहते हैं और नींद का नहीं ले पाते हैं, तो उन वो भी एक ट्रिगर पॉइंट होता है जिसके कारण से migraine के अटैक्स आ जाते हैं। उसके और भी ट्रिगर होता है, जैसे कि आप अल्कोहल ज़्यादा ले रहे हैं, स्मोकिंग ज़्यादा ले रहे हैं, वो भी एक ट्रिगर पॉइंट की तरह काम करता है। तो यदि किसी को migraine है तो आप के मैं आपके माध्यम से बोलना चाहता हूँ कि आप पहले अपने ट्रिगर पॉइंट को पहचानें कि नींद ना आना, खाने में फास्ट फूड का यूज़ कर ज़्यादा करना, stress, anxiety और कोई भी आपका ट्रिगर पॉइंट है आप इसको पहले दूर करें, तभी आप migraine के अटैक्स की फ्रिक्वेंसी को कम कर सकते हैं। क्योंकि migraine का ट्रीटमेंट migraine की फ्रिक्वेंसी को कम करने के साथ साथ उसके ट्रीटमेंट, उसके अटैक को भी रोकना होता है। तो जितने अटैक आप कम रखेंगे उतना ज़्यादा आप migraine से बच पाएंगे।
बिल्कुल, तो डॉक्टर साहब ने यहाँ पर एक बहुत अच्छी सी बात भी हमें बता दी है, वो ये है कि एक अच्छी जीवन शैली एक अच्छे जीवन का संकेत देती है और अगर हमें हेल्दी रहना और ख़ासतौर से जो migraine जो है जितना कॉमन हो चुका है, कहीं ना कहीं हम खुद भी इसके लिए ज़िम्मेदार हैं। तो हमारा जो लाइफस्टाइल है, हमारा जो stress फैक्टर्स है, हमें समझना होगा कि ऐसी कौन सी बातें हैं जिस वजह से हमें वो sar dard शुरू होता है। डॉक्टर साहब, अक्सर ऐसा देखा जाता है जब भी किसी को migraine होता है तो उसको समझ नहीं होती तो आ, ऐसा कहा जाता है चाय पी लो या जाकर सो जाओ, और ये कहा जाता है कि जो migraine है उसका कोई ट्रीटमेंट नहीं है, सिर्फ एक ही चीज़ है, जाकर सो जाओ या लाइट बंद कर लो। कितनी सच्चाई है इसमें या ये एक मिथ है?
ये सच्चाई तो नहीं है, क्योंकि मैंने पहले बताया कि ट्रिगर पॉइंट्स, ट्रिगर फैक्टर्स अगर आप अवॉइड कर लोगे तो आप migraine के अटैक्स को काफ़ी हद तक कम कर सकते हैं। तो यूजुअली migraine के बारे में आपने सही बोला, एक वैरायटी होती है प्राइमरी हेडेक की migraine के साथ साथ, इसको हम बोलते हैं क्रॉनिक टेंशन टाइप का हेडेक।
हम्म।
यूजुअली उन पेशेंट की पर्सनैलिटी में डिप्रेशन, anxiety ज़्यादा होती है, तो उसके कारण से इनका हेडेक का टाइप बदल जाता है।
हम्म।
अब उसमें हेडेक अब थ्रॉबिंग टाइप करना होकर उसमें हैवीनेस, ऐसा लगता है कि उसके सिर पर किसी ने वज़न रख दिया हो, और ये हेडेक चौबीसों घंटे रहता है और उसको नींद भी आ जाती है, लेकिन वो इस हेडेक के कारण से उसका काम करने में कोई दिक्कत नहीं होती, लेकिन उसको सिर में भारीपन रहता है।
हम्म।
तो इस कंडीशन में हम पेशेंट की डायग्नोसिस बना के उसके एंटी anxiety ड्रग, योगा वगैरह है और इसका stress लेवल को कम करके इस पेशेंट की हेल्प हम कर सकते हैं।
जी बिल्कुल, तो यहाँ पर भी यही बात निकल कर आती है कि इसमें भी अलग-अलग फेजेस होते हैं, अलग-अलग तरह के सिम्टम्स होते हैं। कभी-कभी जैसे कहते हैं चटका चलना ऐसा लगता है और कभी-कभार सर में भारीपन महसूस होता है।
जी।
तो इसका सबसे बड़ा उपाय जो डॉक्टर साहब ने भी बताया वो ये है कि आप अपने टेंशन को, अपनी एंजाइटीज़ को, अपनी परेशानियों का कोई ना कोई हल ढूंढें और यदि आपको हल नहीं मिल पा रहा हो तो किसी चिकित्सक के पास जाएँ। डॉक्टर साहब, अक्सर हम देखते हैं कि लोग इंटरनेट पे ही देख लेते हैं हेडेक हो रहा है, migraine हो रहा है, इसके ये रीजंस हो सकते हैं, खुद दवाएं ले लेते हैं, पेन किलर्स ले लेते हैं या कोई ऑल्टरनेटिव मेडिसिन भी लेना प्रेफर करते हैं। कितना ठीक रहता है ये सब कुछ? क्या ये कारगर है या एक स्पेशलिस्ट के पास जाना ही ठीक रहता है?
जब भी किसी को हेडेक होता है तो यूजुअली पहली बार में तो डेफिनेटली हम कोई भी पेन किलर लेकर काम चला लेते हैं, लेकिन जब हमें लग रहा हो कि हमें पेन किलर की ज़रूरत कई बार लेने की ज़रूरत पड़ रही है, तो इस स्थिति में आपको अपने फिजिशियन से कंसल्ट करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपको डायग्नोसिस बनाना पड़ेगा कि आप प्राइमरी हेडेक या migraine के हेडेक से जूझ रहे हैं या कोई ऐसा तो नहीं है कि कोई हेडेक आ रहा हो और उसके अंदर में कोई और बीमारी छिपी हुई हो, जिसको हम सेकेंडरी हेडेक बोलते हैं। तो एक बार आप ज़रूर एक बार डॉक्टर से कंसल्ट करें और अपने आप को डायग्नोस करवाएं कि आप प्राइमरी हेडेक से जूझ रहे हैं या सेकेंडरी हेडेक से, जिससे कि आपको फ्यूचर में कभी कोई ऐसा ना हो कि कोई और बीमारी लेके घूम रहे हो और आप हेडेक को ना नज़रअंदाज कर रहे हो और आपको अंदर ही अंदर कोई चीज़ और मिल जाए।
ये बहुत ही आपने एक बहुत गहरी बात कही है कि ये जो है एक सिम्टम भी हो सकता है। डॉक्टर साहब, इसकी पहचान कैसे हो और क्या कुछ बीमारियां इसके पीछे छिपी हो सकती हैं, ये कितने कितना विराट रूप ले सकती हैं, किस तरह के इसके कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, इसके बारे में जानकारी दीजिए।
यूजुअली हम जो बात करते हैं हेडेक की, तो हेडेक 80 टू 85% का केसेस में प्राइमरी हेडेक ही होता है, जो migraine, क्रॉनिक टेंशन टाइप के हेडेक या क्रॉनिक डेली टाइप के हेडेक। लेकिन जब भी migraine या इन प्राइमरी हेडेक का करेक्टर चेंज हो गया, सपोज कीजिए कि किसी मरीज़ को 10 से 15 साल से हेडेक है, अचानक उसका हेडेक का करेक्टर चेंज हो गया, अब उसको इंटेंसिटी बढ़ गई, अब उसको बहुत तेज़ होना शुरू हो गया, साथ में अब उसको डेली होना शुरू हो गया। पहले ऐसा नहीं था, पहले उसको एक पेन किलर से काम चल जाता था, लेकिन अब पेन किलर का असर भी अब धीरे धीरे करके कम होता जा रहा है। साथ में अगर कोई रिसेंट हेडेक, यानी कि किसी मरीज को अभी 10 से 15 दिनों से हेडेक हुआ है, लेकिन उसको कभी पहले हेडेक नहीं था, और हेडेक भी उतना वर्सन हो रहा है कि अब उसकी जीवन शैली पर इफेक्ट डाल रहा है, साथ में सिर में दर्द के साथ साथ कुछ और भी फीचर्स जैसे वॉमिटिंग है, फीवर है, एक हाथ पैर में सुन्नापन आ रहा है, तो ये चीज़ें हैं कि आपको अलार्म करती हैं कि आपको अपने डॉक्टर से तुरंत दिखवाएं और अपनी जांचें करवाएं, जिससे कि आप बच सकें कोई भी अलार्मिंग हेडेक से।
डॉक्टर साहब, अगर हम बात करें अलार्मिंग हेडेक की या क्या कुछ बीमारियाँ और इससे सामने आ सकती है, उससे पहले दर्शकों को बता देते हैं कि जो दर्शक हमारे साथ अभी-अभी जुड़े हैं और डॉक्टर साहब से कुछ जानकारी चाहते हैं, अगर आपको भी लगता है आपको या आपके आसपास किसी को भी sar dard बहुत ज़्यादा रहता हो तो आप हमसे बात कर सकते हैं। हमारे फ़ोन नंबर है 2704098 और 2704999। जयपुर से बाहर वाले दर्शक इस नंबर से पहले 0141 लगाना ना भूलें। डॉक्टर साहब, हम कभी-कभार ये भी देखते हैं कि इतना एक्सट्रीम हो जाता है और रूरल और अर्बन एरियाज़ में इसको अलग तरीके से परसीव किया जाता है। कभी-कभार इस तरह के अटैक्स भी आ जाते हैं और कभी-कभार ऐसा आ, माना जाता है कि कुछ ऊपर की हवा लग गई है और ख़ुद दवाएं ले लेते हैं, कभी-कभार क्वैक्स के पास चले जाते हैं। तो किस तरह से इसे समझना चाहिए और डॉक्टर के पास जाना चाहिए?
क्वैक मतलब यूजुअली जो भी अपनी परेशानी, जैसे पेरीफ्री, हमारे पेरीफ्री की बात करें, 10 15 20 साल पहले की बात करें तो यूजुअली हेडेक के लिए पेरीफ्री में लोग अपने सिर में दर्द की गोली खा लेते थे या सिर में कोई कपड़ा बांध लेते थे या मालिश करा लेते थे। ये भी एक प्रकार की थेरेपी होती थी। लेकिन हेडेक के लिए यूजुअली आपको एक बार अपने फिजिशियन से कंसल्ट करके एक बार अपने बीमारी के बारे में ज़रूर तय करें कि आपको कोई सेकेंडरी हेडेक, जैसे मैंने पहले बताया कि एक फीवर के साथ किसी को हेडेक हो रहा है तो उसमें पेशेंट को हो सकता है दिमाग में इन्फेक्शन हो रहा हो, जिसको हम मेनिंगोएन्सेफेलाइटिस बोलते हैं। कभी-कभी सीवियर हेडेक इतना ज़्यादा हो जाता है कि एक हाथ एक पैर में सुन्नापन आ जाता है, तो उसमें कभी-कभी नस फट जाती है, जिसको एस एच बोलते हैं, जो मेडिकल इमरजेंसी होती है। उसमें हमें तुरंत मरीज का सी टी एन जी ओ एक प्रकार की जांच होती है, उसमें देखना पड़ता है कि कोई दिमाग की नस में कोई गुब्बारा तो नहीं बन गया है। तो इस प्रकार से हम मरीज को सेकेंड हेडेक में हम ट्रीट करते हैं। पहले आप अपने आप को इन्वेस्टिगेट कराइए और इसके बाद ही आपको ये पता चल पाएगा कि आप प्राइमरी हेडेक से जूझ रहे हो या सेकेंडरी हेडेक से।
अ, क्या कुछ बीमारियां हो सकती है sar dard से जुड़ी, क्योंकि हमने migraine की बात की जो बहुत कॉमन है और आपने बताया कि migraine का जो ट्रीटमेंट है वो संभव है, बशर्ते आप डॉक्टर के पास जाएं और अपनी जांच करवाएं तो इसका ट्रीटमेंट पॉसिबल है। साथ ही ऐसी कौन-कौन सी बीमारियां हैं जो हेडेक से जुड़ी हैं या अंडरलाइंग सिम्टम है या जहां पर ये सेकेंडरी सिम्टम है, ऐसी कौन-कौन सी?
अब यूजुअली हम बात करते हैं जैसे एपिलेप्सी या मिर्गी।
हम्म।
मिर्गी भी एक कॉमन पेरीफ्री में या सिटी में दोनों जगह दिखने वाली कॉमन बीमारी है। यूजुअली अब मिथ्स बोलते हैं कि हम उनको मिथ्स क्या है, जैसे पेरीफ्री में पहले आप पुराने समय की बात करो तो जब भी पेशेंट को अटैक होता था मिर्गी का, उसमें मरीज के हाथ पैर जूझते थे, मरीज के मुंह से झाग निकलता था। उसके बाद लोग क्या करते थे, उसको पकड़ लेते थे, उसको बहान देते थे कि भाग ना जाए, उसकी जीभ के नीचे या दांतों के नीचे चम्मच डाल देते थे, उसके कंधे को पकड़ लेते थे। तो जो वास्तव में एक प्रकार का रोग है, इसको मिर्गी रोग बोलते हैं। और ये मिर्गी रोग भी एक दिमागी समस्या है, ये कोई साइकोलॉजिकल या भूत के ऊपर की कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये एक न्यूरोलॉजिकल समस्या है जिसकी आज की तारीख में दवाइयों से 80 से 85% लोगों में रेस्पॉन्स आ जाता है। बाकी के 10 से परसेंट केसेस में आजकल के सिनेरियो में कुछ सर्जरी ऐसी आती है जिससे हम उनका ट्रीटमेंट कर सकते हैं।
एपिलेप्सी की आपने बात कही और आपने बहुत अच्छी बात की। कभी-कभार ऐसा होता है कि जब किसी व्यक्ति को जैसे मिर्गी का दौरा कहा जाता है तो घरेलू उपचार किए जाते हैं। सबसे पहले जिससे पहले हम ट्रीटमेंट पर आएँ, अगर किसी व्यक्ति को आसपास इस तरह का अटैक आ रहा हो तो इंस्टेंटली क्या कुछ किया जा सकता है?
जैसे मैडम ने पूछा एपिलेप्सी, यानी कि अगर किसी के मरीज़ के एपिलेप्सी का अटैक आ जाए और साथ में अगर आप लोग खड़े हुए हों तो बस आपको कुछ नहीं करना है, बस मरीज को दाईं तरफ या बाईं तरफ करवट दिलानी है, क्योंकि एपिलेप्सी का अटैक सिर्फ दो से लेकर पाँच मिनट तक ज़्यादा से ज़्यादा रह सकता है, उससे ज़्यादा यूजुअली एपिलेप्सी नहीं आता। साथ में अगर आपको लग रहा है तो उसके मुंह से झाग निकाल दीजिए, लेकिन कतई ये ना करें कि आप उसके मुंह में या जबान को खींचें या दांतों के लिए चम्मच लगाएं या दांतों के बीच में अपनी उंगली रख दें, वो काट लेगा, आपकी उंगली को भी अंदर ले लेगा। आप कुछ ना करें, दो या तीन मिनट के अंदर उसका अटैक ख़त्म हो जाएगा और वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा।
डॉक्टर साहब, एक दर्शक जुड़ा है, ये बात कर लेते हैं। हेलो, हेलो, गोपालगढ़ से जगदीश जी जुड़े हैं, शायद उनसे संपर्क टूट गया है। जी, तब तक सर हम बात कर लेते हैं। ये तो आपने, मैंने पूछा क्योंकि एकदम से एपिलेप्सी का नाम आते ही वही दृश्य सामने आ जाता है। अ, कैसे पहचान होती है कि किसी व्यक्ति को एपिलेप्सी है, किस एज में होता है या किस तरह से पता चलता है?
एपिलेप्सी एक दिमागी समस्या है, जैसे पहले मैंने बताया। यूजुअली हमारे दिमाग में न्यूरॉन्स होते हैं, कभी कभार इन न्यूरॉन्स में हाइपर एक्टिविटी, एक तरह से करंट का ज़्यादा बनना, जिसके कारण से उस हिस्से में एक्सेसिव एक्टिविटी के कारण से वो हिस्सा ज़्यादा काम करना शुरू कर देता है। तो उस कंडीशन में मरीज को एक हाथ एक पैर में झंझनाहट या चारों हाथ पैर में झंझनाहट हो जाती है, तान आ जाती है जिसको हम भाषा में तान बोलते हैं, हाथ पैर में जकड़न, गर्दन टेढ़ी हो जाती है, मुंह से झाग निकल जाता है, आंखें मरीज या तो मरीज सीधे आंख रखता है या आंखें ऊपर या दाईं बाएं चली जाती है। इसके यूजुअली मरीज के एपिलेप्सी के यही यूजुअली सिम्टम्स होते हैं।
जी, कुछ माइल्ड नहीं होता क्योंकि एकदम से जो अगर यूज़ टू नहीं हो या पहली बार आ रहा हो तो कोई भी घबरा जाएगा, तो इसका क्या ट्रीटमेंट संभव है सर?
यूजुअली मैडम आपने पूछा कि एपिलेप्सी के टाइप, एक तो मैं बताना चाहूँगा एपिलेप्सी के टाइप तो दो प्रकार के हम एपिलेप्सी यूजुअली देखने को मिलते हैं।
हम्म।
एक होती है फोकल एपिलेप्सी, जिसमें दिमाग के सिर्फ एक हिस्से से एपिलेप्सी का डिस्चार्ज या तरंग गति स्टार्ट होती है और जो बाद में धीरे धीरे फैल के पूरे दिमाग को इन्वॉल्व कर लेती है।
हम्म। एक दर्शक जुड़े, आपको रोकना चाहिए, पहले उनसे बात कर।
बिल्कुल।
जगदीश जी जुड़े हमारे साथ में। हेलो।
हाँ हेलो जी हाँ।
जी, बहुत स्वागत है आपका जगदीश जी, बताएं क्या जानना चाहते हैं आप?
मैं भोपाल से हूँ फोर्टी हूँ।
एपिलेप्सी। उनसे बात करो।
जी अपना प्रश्न जी।
डॉक्टर बात करो उन्होंने हेलो।
जी बताएँ, हेलो डॉक्टर में बहुत स्वागत है, किस बारे में जानना चाहते हैं? हम migraine की sar dard की बात कर रहे हैं, आप बताएँ आपका क्या सवाल है?
अरे सिस्टर इन रोगी के बारे में उनके बारे में बताता हूँ तो बात करना चाहता हूँ।
जी सर, आपकी आवाज़ हम तक नहीं पहुंच पा रही है, आप दोबारा कॉल करें। आ, तो आप एपिलेप्सी के बारे में बात कर रहे थे सर।
ठीक, तो इसलिए हम दो प्रकार की एपिलेप्सी, फोकल एपिलेप्सी और जीटीसीएस की बात कर रहे थे। फोकल एपिलेप्सी में एक बार दिमाग के एक हिस्से में आपका करंट फैलता है और जीटीसीएस में उसमें पूरे दिमाग में एक साथ करंट फैलता है। तो जीटीसीएस में चारों हाथ पैर में अकड़न, मुंह से झाग आना, आँखें नटेर लेना, गर्दन का मुड़ जाना, उसके बाद मरीज पोस्ट इक्टल फेज में चला जाता है, यानी कि मरीज कुछ समय के लिए कंफ्यूज रहता है और तीन से पाँच मिनट बाद मरीज को होश आ जाता है। तो इस कंडीशन में मरीज अगर पहला दौरा आया है मरीज को, तो एक बार आसपास के जो भी आपका डॉक्टर है या हॉस्पिटल में ले जाएं और अपनी अच्छे से जांच करवाएं कि इसका कारण क्या है, क्यों ये दौरा आया है।
तो इसका ट्रीटमेंट संभव है सर?
जी, अब यूजुअली हम बात करते हैं कि ट्रीटमेंट, ट्रीटमेंट का हम हिस्सा डिपेंड करता है कि कारण क्या है। तो हम बात करते हैं कारण क्या है। जैसे बच्चों में यूजुअली जो बच्चों में मिर्गी होती है उसका कारण होता है कि जब बच्चा पेट से निकलता है तो उस वक्त हाइपॉक्सिक इंजरी हो जाए, उसके डिलीवरी में दिक्कत हो जाए, ऑक्सीजन की कमी हो जाए, जिसके कारण से दिमाग में कुछ स्पॉट या कुछ नसें बंद हो जाती हैं, तो बाद में दो या चार साल बाद मरीज को मिर्गी के दौरे पड़ना शुरू हो जाते हैं।
जी।
यूजुअली बच्चे यूजुअली उठा उठा के चीज़ें बाहर से खाते रहते हैं, जिसके कारण से दिमाग में एक लार्वा जिसको बोलते हैं सिस्टिसर्कोसिस है, वो दिमाग में पहुंच जाता है, जिसके कारण से मिर्गी के अटैक आ जाते हैं।
जी।
अब एडल्ट की बात करें तो एडल्ट में कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं जिनमें चोट ज़्यादा लगती है यंग एज में, तो उनके कोई स्पॉट रह जाते हैं, वो फोकस कभी भी फीवर आ जाए या कभी भी कोई ऐसा कोई फैक्टर आ जाए जिसके कारण से उस जगह की एक्टिविटी बढ़ जाए, तो उस समय उसको सिर आने की संभावना ज़्यादा रहती है।
हम्म। जी।
अगर ओल्ड एज में होता है तो ओल्ड एज में मरीज को कभी लकवा आ जाए, कोई दिमाग में इन्फेक्शन हो जाए, तो वो एक प्रकार से फैक्टर की तरह काम करते हैं जो सीजर को प्रोवोक करते हैं।
जी, तो यानी किसी भी एज ग्रुप में ही हो सकता है और कुछ भी हो तो डॉक्टर के पास जाना ही एकमात्र उपाय उस समय बचता है। आपने कहा ब्लड क्लॉटिंग की आपने बात की, जो तीनों आपने सिम्टम्स बताए उसमें कहीं ना कहीं जो ब्लड क्लॉटिंग है उसका आपने एक जिक्र किया है, कहीं स्पॉट आ जाना। हेडेक को हम कैसे रिलेट कर सकते हैं और आजकल हम देख रहे हैं कि किस तरह से क्लॉट्स के तो बहुत ज़्यादा केसेस सामने आ रहे हैं, इसके बारे में जानकारी दीजिए।
क्लॉट जिसको हम हिंदी भाषा में लकवा या पक्षाघात कहते हैं और हम इसको स्ट्रोक कहते हैं। स्ट्रोक दो प्रकार के हमें यूजुअली देखने को मिलते हैं। एक होता है जिसमें क्लॉट आ जाना। हमारे दिमाग में चार खून की नसें होती हैं जो मेजर नसें होती हैं, तो दो नसें अपने दिमाग के सीधे हिस्से को सप्लाई करती हैं और दो बाएं तरफ वाले हिस्से को सप्लाई करती हैं। तो जब भी कभी इसमें क्लॉट आ जाए तो उस जगह के एरिया में ब्लड का सर्कुलेशन रुक जाता है और उस रुकने के कारण से मरीज को एक हाथ पैर का या चेहरे का लकवा जाता है। तो एक कारण तो ये होता है, दूसरा कभी-कभी होता है कि उस जगह की नस फट जाए और उस जगह से ब्लड लीक हो जाए, जिसके कारण से उस दिमाग के हिस्से में दबाव आ जाए, तो भी उस कंडीशन में भी मरीज को एक तरफ हाथ और पैर में लकवा जाता है।
जी डॉक्टर साहब, हम ये देखते हैं आजकल स्ट्रोक बहुत कॉमन हो गया है और बहुत कॉमन एक आसपास देखने में मिलता है और एक एज ग्रुप में बहुत ज़्यादा दिख रहा है। तो कहीं ना कहीं क्या जो stress फैक्टर्स इतने बढ़ गए हैं या लाइफस्टाइल बहुत ज़्यादा चेंज हो गया है, वर्क फ्रॉम होम कल्चर बहुत ज़्यादा आ गया है, क्या कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जो स्ट्रोक में कंट्रीब्यूट करते हैं और उसके अलावा क्या कुछ इंटरनल फैक्टर्स होते हैं या फिजियोलॉजिकल फैक्टर्स होते हैं जिस वजह से स्ट्रोक हो सकता है?
जी, इसमें यूजुअली हम दो प्रकार के फैक्टर होते हैं, एक मॉडिफाइबल फैक्टर, एक नॉन मॉडिफाइबल फैक्टर। मॉडिफाइबल मतलब जिसको हम चेंज कर सकते हैं। तो यूजुअली आज के सिनेरियो की बात करें, Sugar है, Blood Pressure है, सेडेंटरी लाइफ स्टाइल, आजकल सब हल्का काम करते हैं, बैठे रहने का ज़्यादा शौक है, खान पीन फास्ट फूड का ज़्यादा सेवन करते हैं, चिकनाई ज़्यादा खाते हैं, और साथ में स्मोकिंग, अल्कोहल का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़, और कभी ना कभी ड्रग एडिक्ट, जो ड्रग एडिक्ट्स होते हैं उनमें भी लकवे की संभावना जल्दी मिल जाती है। तो पहले की एज ग्रुप में, आज से हम अपने पुराने 50-60 साल पहले की बातें करते हैं, लगभग बोला जाता था कि ओल्ड एज की बीमारी है, यानी कि 50-60 साल के बाद आएगा। लेकिन अब ट्रेंड चेंज हो गया है, क्योंकि लाइफ स्टाइल लाइफ स्टाइल चेंज हो गई है, खान पीन चेंज हो गया है, उसके कारण से हमें अब स्ट्रोक यंग एज में ही बोलते हैं, यंग एज में भी देखने को मिल जाता है कि 35 साल के लड़के को या 40 साल के आदमी को भी अब स्ट्रोक होना शुरू हो गया है।
जी, और ये बहुत ही ज़्यादा अलार्मिंग बात है अ, क्योंकि हम इतना कॉमन सुनने लग गए हैं।
बिल्कुल।
ऐसा नहीं कि पहले नहीं होता होगा, लेकिन अब इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो बहुत ज़्यादा या इसका जो केसेस हैं बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। डॉक्टर साहब, एक और जब sar dard से हम फिल्मों में भी देखते हैं, कभी ऐसे सीन सामने आते हैं कि sar dard चल रहा है और अचानक पता चलता है कि उस व्यक्ति को ब्रेन ट्यूमर है। तो ब्रेन ट्यूमर और sar dard का क्या कनेक्शन है, कितने प्रकार के होते हैं, किस तरह से समझ सकते हैं इसको?
ब्रेन ट्यूमर में यूजुअली मरीज के दिमाग में कोई भी गांठ या किसी भी प्रकार का सूजन आ जाए या एडिमा हो जाए, जिसको हम बोलते हैं सूजन आना कहते हैं, उसमें यूजुअली हेडेक एक सिम्टम हो सकता है कि अंडरलाइंग मैलिग्नेंसी है और हेडेक एक सिम्टम है। लेकिन मैंने पहले ही बताया कि प्राइमरी हेडेक में यूजुअली हेडेक की प्रॉब्लम है और अगर मैलिग्नेंसी या ट्यूमर है दिमाग का, उसमें हेडेक एक सिम्टम है। तो उसमें हम जब न्यूरोलॉजिकल एग्जामिनेशन करते हैं या मरीज को क्लिनिकली देखते हैं तो हमें कुछ चीज़ें और मिलती है, जैसे एक हाथ एक पैर में सुन्नापन आना, मरीज की हिस्ट्री पे पता चलता है कि कभी-कभी उसको एक हाथ पैर में झटके आते थे, कभी-कभी उसको ऐसा लगता है कि उसकी आंखों के आगे से रोशनी कम हो जाती है, बेहोश हो जाता है। तो यूजुअली यह वार्निंग साइन है कि कोई ना कोई चीज़ दिमाग में चल रही है। तो उस कंडीशन में मरीज को investigation in the form of CT scan है, एमआरआई है या रीढ़ की हड्डी की पानी की जिसको लंबर पंक्चर कहते हैं, उसमें हम ये चीज़ें चेक करते हैं।
और हम अपनी एक डायग्नोसिस बनाते हैं कि एक अंदर लाइन कोई ट्यूमर है या दिमाग को कोई इन्फेक्शन है।
एक कॉमन सिम्टम जो सब में निकल कर आया वो है हाथ या पैर का सुन्न हो जाना, और ये बहुत कॉमन देखते भी कभी-कभार क्योंकि लैपटॉप पे बहुत काम रहता है या इस तरह का लाइफस्टाइल या कल्चर हो चुका है, तो जो हाथ सुन्न हो जाता है, क्या ये भी एक अंडरलाइन फैक्टर होता है और ये किस प्रकार की बीमारियों की तरफ संकेत करता है?
हाथ का सुन्न होना, जब हम ज़्यादातर कंप्यूटर चलाते हैं या माउस पे हाथ चलाते हैं तो यूजुअली अपनी जो हाथ की नस होती है उसमें दबाव आने के कारण से कभी-कभी हमें झंझनाहट शुरू हो जाती है। तो यूजुअली लकवे में इस चीज़ का कोई मतलब नहीं होता, ये अलग से एक बीमारी होती है, इसको हम कार्पल टनल सिंड्रोम बोलते हैं।
जी, तो यानी कि ये सब अलग-अलग सिम्टम्स हैं, लेकिन यदि आपका भी ऐसा काम है जहाँ पर आपको ऐसा फील होता है, आपके हाथ या पैर सुन्न हो रहे हैं या आपको कुछ ब्लैकआउट हो रहा है, तो तुरंत जाएँ और अपने डॉक्टर से परामर्श लें, क्योंकि हो सकता है ये कुछ आगे आने वाली बीमारी का संकेत हो। लेकिन यहाँ पर संभव ये भी हो सकता है कि क्योंकि आपकी फिजिकल एक्टिविटी कम हो गई है जिस वजह से आपको इस तरह के सिम्टम्स फील हो रहे हैं या आपको ऐसा लग रहा है। डॉक्टर साहब, हम बात करते हैं साथ में एक और कंडीशन जो हम देखते हैं जिसमें जो टेम्प्रेरी होता है, जिसमें सिर्फ मुंह टेढ़ा हो जाता है कभी-कभार और इसको ये स्ट्रोक भी नहीं होता और ये लकवा भी नहीं होता, इस तरह के भी एक सिम्टम, इसका कुछ नाम भी होता है, उसे कैसे समझ सकते हैं?
एक कभी-कभी जैसे कि अब मौसम जब चेंज होते हैं, यानी कि बारिश से आप बारिश सर्दी से बारिश आती है और बारिश के बाद सर्दी आती है, उसमें कुछ वायरल इन्फेक्शन के कारण से आपके दिमाग की कुछ नसें होती हैं जिसको हम फेशियल नर्व बोलते हैं, वो दिमाग से निकलती है और कान के थ्रू अपने चेहरे को सप्लाई करती है।
हम्म।
तो यूजुअली कॉमन फीचर होता है कि मुंह का टेढ़ा होना।
हम्म।
इसमें हम दो प्रकार के मुंह का टेढ़ा होना बोलते हैं, एक को बोलते हैं बेल्स पाल्सी या एलएमएन फेशियल पाल्सी और दूसरा होता है UMN, upper motor neuron type of the facial palsy. LMN facial palsy जो पेरिफेरल में होती है और ये ज़्यादा स्ट्रोक जैसी खतरनाक नहीं होती। इसमें यूजुअली हम डिफ्रेंशिएट करते हैं कि स्ट्रोक के कारण से तो अपना मुंह टेढ़ा नहीं हुआ है, तो यूजुअली बेल्स पाल्सी में आपकी आंखें बंद नहीं होती, आंख खुली की खुली रह जाती है। आप आंखों को बंद करोगे तो जिस साइड पे आपको लकवा आया है चेहरे का, उस साइड की आंखें बंद नहीं होती हैं, उस साइड की आंखें मुंह टेढ़ा हो जाता है। साथ में अब जब आप ऊपर की तरफ छत की तरफ देखोगे तो जो हमारे फोरहेड पर रिंकल्स बनते हैं तो बेल्स पाल्सी में वो रिंकल्स नहीं मिलते। इसके उल्टे जब स्ट्रोक के कारण से अब चेहरा उल्टा चेहरा टेढ़ा होता है, उसमें यूजुअली आंख में कोई प्रॉब्लम नहीं होती, बस मुंह टेढ़ा होता है और साथ में हाथ और पैर में समस्या आती है और साथ में आवाज़ में भी फ़र्क आ जाता है।
जी, हम बात कर रहे हैं, आपने जैसे समझाया बेल पाल्सी में और स्ट्रोक में या paralysis में क्या फ़र्क है, क्या ये ट्रीटेबल है? अगर सही समय पे जैसे बेल पाल्सी का अटैक किसी को आता है तो क्या ये ट्रीटेबल है या ये परमानेंट सी कंडीशन हो जाती है और मरीज़ को नॉर्मल होने में या तो बहुत टाइम लगता है या कभी वो नॉर्मल नहीं हो पाता?
मैंने जैसे पहले बताया, बेल्स पाल्सी इस सीज़न में ज़्यादा होती है जब सीज़न चेंज होता है। तो बेल्स पाल्सी का ज़्यादातर कारण देखा गया है कि इन्फेक्शन, वायरल इन्फेक्शन, किसी को जुकाम खांसी हुआ, उसके बाद उसको कान के आसपास दर्द होना शुरू हो जाता है और कुछ के कुछ दिनों बाद, एक या दो दिन बाद उसके मुंह में चेहरा टेढ़ा होना शुरू हो जाता है। तो इसमें यूजुअली हम देखते हैं कि किस कारण से हुआ है, कि किसी पेश, उस पेशेंट को कोई Diabetes तो नहीं है, या उस कोई पेशेंट को कोई और कीमोथेरेपी या कोई इम्यूनो इम्यूनिटी कॉम्प्रोमाइज़ दवाई तो नहीं ले रहा है। तो हम पहले यूजुअली ये देखते हैं। लेकिन हमें लगता है कि अगर पेशेंट को ऐसी कोई भी दिक्कत नहीं है, उसको Sugar नहीं है, कोई इम्यूनिटी उसकी वीक नहीं है, तो उसको हम बोलते हैं इडियोपैथिक बेल्स पाल्सी। उसमें कुछ दवाइयाँ हैं, साथ में फिजियोथेरेपी करने से मरीज पूर्णतः स्वस्थ हो जाता है।
तो कहीं न कहीं दवाओं के साथ में, चिकित्सा के साथ में जब इंसान थोड़ा-सा व्यायाम करता है, एक्सरसाइज करता है, खान-पान को चेंज करता है, जो मॉडिफाइबल फैक्टर्स हैं, तो वो इन चीनों चीज़ों को कंट्रोल भी कर सकता है और इनसे रिकवर भी कर सकता है।
बिल्कुल, जैसे स्ट्रोक वाले पेशेंट में हमने देखा है, स्टडी में भी एस्टेब्लिश हो चुका है कि अगर आप Diabetes कंट्रोल रखें, Blood Pressure कंट्रोल रखें, दस हज़ार स्टेप्स पर डे चलें, अपने जीवन शैली में फास्ट फूड और या मैदा जो चीज़ें हैं उनका कम से कम यूज़ करें, फ्रूट्स वेजिटेबल्स ज़्यादा से ज़्यादा लें और योग करें और अच्छी तरह से आप खुश रहें। तो खुश रहने से भी क्या होता है कि आप छोटी सी बात है कि खुश रहने में आपको कुछ नहीं जाता, लेकिन आप खुश रहेंगे तो आपका BP कंट्रोल होगा, आपकी Sugar कंट्रोल रहेगी और आपके कभी काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जो Health से रिलेटेड हैं, जो एक दूसरे से रिलेटेड होते हैं, वो आपको काफ़ी हद तक कंपनसेट हो जाते हैं। तो इसलिए खुश रहने से भी आपकी कई न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम काफ़ी सॉल्व हो जाती है।
बिल्कुल, तो जैसा कि हमेशा कहा जाता है, डॉक्टर साहब ने बहुत अच्छी बात की that prevention is always better than cure और खुश रहना। हालांकि आज के टाइम में जिस तरह के वर्क प्रेशर हमारे पास में, जिस तरह की जीवन शैली हमारे आसपास है, हमें लगता है बहुत मुश्किल है, लेकिन सब कुछ दरकिनार करके अगर हम अपने आप को प्रायोरिटी दें, हम सोचें कि हमारा स्वास्थ्य और देखिए ना डॉक्टर साहब कितना ये पहला सुख निरोगी काया, कितने सालों पहले हमने ये बात सुनी है, तो ये बात कहीं ना कहीं कितनी सच है कि अपने आप को जब हम स्वस्थ रखेंगे, अपने आप को खुश रखेंगे, चुनौतियाँ हर किसी के जीवन का हिस्सा है, लेकिन क्या वो इतनी भयानक हो सकती है कि वो बीमारियों तक ले जाएं?
बिल्कुल, अगर आप खुश रहेंगे तो आपका लाइफस्टाइल बिल्कुल चेंज होगा, आपके मॉडिफाइड फैक्टर्स बिल्कुल ठीक होंगे, आपको Blood Pressure की समस्याएं नहीं होंगी। तो काफ़ी हद तक खुश रहने से आप काफ़ी हद तक ना कि न्यूरोलॉजिकल बाकी कई और प्रॉब्लम है उनसे बच सकते हैं।
डॉक्टर साहब, आप जो भी जानकारी दे रहे हैं इसमें तथ्य तो यही निकल कर आ रहा है कि अपने आप को ठीक रखने के लिए हम खुद भी कहीं ना कहीं जिम्मेदार हैं, जो हम कंट्रोल कर सकते हैं। चलते चलते आप हमारे दर्शकों को, खासतौर से जो युवा हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उन्हें क्या कहना चाहेंगे?
हमारा मेरा यही संदेश है कि आपकी जीवन शैली सही होना चाहिए। कोई प्रॉब्लम नहीं है कि आप क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं, लेकिन आप खुश रहिए, आप अपने लिए टाइम निकालिए। जॉब तो है ही है ही, लेकिन आप अपने लिए टाइम निकालना ज़रूरी है, क्योंकि अगर एक बार शरीर ख़राब हो गया, आपको कभी लकवा आ गया या आप migraine की शिकायत हो गई या कभी कभी और भी कई प्रॉब्लम है जो हो गई, तो उसमें आपकी जीवन शैली बिल्कुल अफेक्टेड होगी और आप इससे परेशान ही रहेंगे। तो आप अपनी जीवन शैली को बिल्कुल सहयोग कीजिए और का कोशिश कीजिए कि आप खुश रहें।
जी। जी, डॉक्टर साहब चलते-चलते एक सवाल मेरे मन में आ गया है कि यदि किसी को दुर्भाग्यवश इस तरह की सिचुएशन में आ गया, ऐसी कंडीशन हो गई है, तो उसे रिकवर होने में कितना टाइम लगता है और कितना जल्दी वो दोबारा ठीक होकर नॉर्मल लाइफ में आ सकता है?
तो मैडम बात करें, हम जब हेडेक की बात कर रहे हैं तो हेडेक में हम यूजुअली migraine में छः से नौ महीने या साल भर तक ट्रीटमेंट देते हैं। साथ में हम कुछ को एक्सरसाइज वगैरह, योगा वगैरह बताते हैं और सबके इस जो भी migraine के प्रोवोकेटिव फैक्टर है उसको वो दूर रखे तो काफ़ी हद तक मरीज अपने migraine के अटैक पे रिलीव कर सकता है। दूसरी तरफ हम स्ट्रोक की बात करते हैं तो स्ट्रोक में जो diabetes, BP, smoking, alcohol, drugs लेना, सेडेंटरी लाइफ स्टाइल है, तो अगर ये चीज़ों से मरीज अब आम आदमी दूर रहे तो उन चीज़ों की उसको कभी ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि उसको कभी स्ट्रोक हो।
जी।
लेकिन अगर स्ट्रोक हो जाता है तो आज के सिनेरियो में हमारे पास स्ट्रोक के भी ट्रीटमेंट कई हैं। जैसे अगर कोई हमारे पास मरीज़ तीन से साढ़े चार घंटे के अंदर पहुंच जाता है तो हमारे पास क्लॉट लाइसिस करने वाली दवाई है जिससे वो क्लॉट को तुरंत पिघला देती है और जिस हाथ पैर में या जिस नस में सिम्टम्स आ गए हैं उसको खुल जाती है। और इसके बाद भी अगर मरीज़ हमारे पास साढ़े चार घंटे के बाद आता है तो हमारे अस्पताल में और कई बड़े-बड़े अस्पतालों में ऐसी सुविधा है जिसमें हम क्लॉट को एक मैकेनिकल वायर के थ्रू निकाल सकते हैं और उसको सिम्टम्स को या उसकी बीमारी को काफ़ी हद तक सही कर सकते हैं।
जी। जी, बिल्कुल। यानी कि अगर कोई समस्या बड़ी है तो उसका उपचार भी हमारे पास मौजूद है। बहुत सारी ऐसी नवीनतम तकनीकें आ गई हैं जिससे सही समय पर अगर उपचार मिल जाए तो डॉक जो मरीज़ है बहुत जल्दी ठीक हो सकता है, लेकिन अगर थोड़ा डिले भी हो जाए तो उसका हमारे पास इलाज संभव है। डॉक्टर अमित, आप हेलो डॉक्टर पर आए और आपने जो भी जानकारी दी, हमें पूरी उम्मीद है कि हमारे दर्शक उससे ज़रूर फ़ायदा लेंगे, इस बात को समझ गए होंगे कि अपने आप को स्वस्थ रखने के लिए एक मॉडिफिकेशन लाइफस्टाइल में बहुत ज़रूरी है, अच्छा खाना पीना ज़रूरी है, व्यायाम ज़रूरी है, प्राणायाम ज़रूरी है और साथ ही डॉक्टर को हेलो बोलना भी टाइम टू टाइम बहुत ज़रूरी है, जिससे कि आप स्वस्थ रह सकें और डॉक्टर को टाइम टू टाइम मिलकर उनसे बातचीत कर कर अपने स्वास्थ्य की पूरी जांच करा सकें और डॉक्टर से जब भी मिले तो उसे कहें हेलो डॉक्टर। डॉक्टर अमित, हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।